हेलो दोस्तों, मैं Poonam Shah UMMEED CLASSES के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। idioms और phrases आप पढ़ रहे हो, मज़ा भी आ रहा होगा। अब आपको धीरे-धीरे इंग्लिश से मुलाकात हो रही है तो इंग्लिश भी आपके जान पहचान में आ रही है, इंग्लिश से थोड़ी जान पहचान बढ़ रही होगी, तो आप लोगों को मज़ा तो आ ही रहा होगा। तो चलिए दोस्तों, जो भी students IAS, RAS, patwari, woman supervisor, teacher first grade, second grade, video, patwari, junior accountant का जैसा कि आपको पता है नोटिफिकेशन आ गया है, तो अलर्ट हो जाइए। जो भी इंग्लिश से रिलेटेड टॉपिक्स जो भी मैं अब लेकर आ रही हूँ, जैसे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन कंप्लीट हो गया तो जितने मैंने कराए सफिशिएंट है, वो कर लीजिए, पूरे पूरे चांसेस हैं उनके एग्जाम में आने के। अब ये idioms phrases हम कर रहे हैं तो इसकी पूरी की पूरी आपकी नाइन सीरीज़ हो चुकी है, ये टेंथ सीरीज़ आपकी चल रही है। तो अगर आपने प्रीवियस नहीं ली है तो वो भी आप लेते रहिए। लाइक कीजिए सेशन को, सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब आप ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन के आइकन पर क्लिक करें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो फिर से आप लोगों का UMMEED CLASSES में स्वागत है। जिन्होंने भी ये नंबर सेव नहीं किया वो नंबर सेव कर लीजिए, कोई भी डाउट हो वो आप भेज सकते हैं। साथ ही साथ में UMMEED CLASSES का TELEGRAM चैनल ज्वाइन करना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, to turn over a new leaf. तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है नए सिरे से, नए सिरे से प्रारंभ करना, नए सिरे से प्रारंभ करना। टू इमेनेट, अबेंडन छोड़ना होता है, डिफेक्ट मतलब खराब होना। टू चेंज कंप्लीटली यानी कि पूर्ण रूप से परिवर्तन करना। बोलते हैं ना कि यार अब छोड़ो, अब तो अपन को क्या करना, नए सिरे से पढ़ाई करनी है या नए सिरे से हमारा जीवन स्टार्ट करना है। तो पूरी रूप से क्या कर लिया आपने, परिवर्तित कर लिया अपने आप को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, to change completely, to change completely. तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, टू टर्न टेबल्स, इसका मतलब होता है पासा पलटना। जैसे दो टीम के बीच में मैच हो रहा है और लास्ट में ही क्या होता है, जो हारने वाली ची-, हारने वाली जो टीम है वो एकदम से जीत जाती है। तो बोलते हो ना आप कि पासा ही पलट गया ये तो। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा कि टू रिवर्स सक्सेस, वही सफलता पा लेना वापस, टू डिफीट हार जाना, to engage oneself engage हो जाना, टू अपोज विरोध में हो जाना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा टू रिवर्स सक्सेस। असफल दिख रही थी ना जो टीम, अब अचानक से क्या हो गई, सफल हो गई, यानी कि पासा पलट गया। तो टू रिवर्स success. तो राइट आंसर ए होगा यहाँ पर, ठीक है। आप लोग जवाब भी देते रहिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अभी एग्जाम में आपकी कोई गलती नहीं होगी, जो गलती होनी है यही हो जाएगी, एग्जाम में तो बिल्कुल सही करके आप लोग आओगे, ठीक है। To leave someone in the lurch, ये काम तो राम राम करना ही मत, ये काम तो किसी को बीच मझधार में छोड़ देना, मझधार में छोड़ना, किसी को कोई मुश्किल है उसका हाथ पकड़ के उसको लाए नहीं, भाई मैं तो मेरी जान बचा लेता हूँ उसको क्यों लाऊं, तो बीच मझधार में किसी को छोड़ना नहीं है। तो क्या होगा, to come to compromise with someone, किसी के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लिया। Constant source of annoyance to someone, ठीक है, एनॉयंस किया मतलब कि क्या बोलते हैं इसको, अपमान करना, ठीक है, इग्नोर करना भी होता है। To put someone at ease, ease में रखा आराम से। और to desert someone in his difficulties, वो कठिनाई में है और वो मुसीबत में है, उसको आपने बीच मझधार में छोड़ दिया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, to desert someone in his difficulties. Next देखिए, टू क्राई वॉल्फ, और ये आप लोगों ने कहानी सुनी है, भेड़िया आया भेड़िया आया, ये क्राई वॉल्फ वही है। तो भेड़िया आए का मतलब क्या है यहाँ पे, अकारण ही चिल्लाना। वो लड़का था ना एक, तीसरी बार में सच में ही भेड़िया आ जाता है, ठीक है, अकारण चिल्लाना, और गांव के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, तीसरी बार सच में भेड़िया आता है तो उसको कोई बचाने नहीं आता है भैया। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू लिसन ईगरली, उत्सुकता से सुनना, टू गिव फॉल्स अलार्म, गलत खतरे का निशान देना, to turn pale, to keep off starvation. तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, to give false alarm, to give false alarm, यानी कि अकारण ही आप चिल्ला रहे हो भाई मुझे बचाओ मुझे बचाओ, तो राइट आंसर बी आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, to pick holes, to pick holes का मतलब क्या होता है, किसी की, किसी की बुराई करना, किसी की बुराई करना या किसी की आलोचना करना। तो to find some reason to quarrel, झगड़े का कोई ना कोई कारण ढूंढना। टू डिस्ट्रॉय समथिंग, किसी चीज को विनाश कर देना। टू क्रिटिसाइज का मतलब क्या होता है, आलोचना करना किसी की। और to cut someone part of an item, कोई पार्ट, कोई आइटम का पार्ट है उसको काटना। तो देखिए राइट आंसर क्या होगा कि किसी की बुराई करना, टू, टू क्रिटिसाइज समवन, तो सी आपका इसमें आंसर होगा फिफ्थ में। नेक्स्ट देखिए, to beat the air, to beat the air का मतलब होता है व्यर्थ प्रयास करना।
व्यर्थ में ही आप हाथ पैर मार रहे हो तो वो काम करना ही नहीं चाहिए। तो व्यर्थ प्रयास करने का मतलब क्या हो जाएगा, देखिए to make vain efforts, vain का मतलब क्या होता है, व्यर्थ, एफर्ट्स का मतलब क्या होता है, प्रयास होता है, ठीक है। To brag and boast, to submit और टू एक्नॉलेज डिफीट। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू मेक वेन एफर्ट्स। तो व्यर्थ में ही आप क्या कर रहे हो, प्रयास कर रहे हो, तो ए आपका राइट आंसर है। To be at home in, बताया था दक्ष या फिर पूर्ण जानकार होना, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए टू बी वेल वर्स्ड, बिल्कुल वेल बोलते हैं ना, ये तो वेल वर्स्ड है, इंग्लिश में वेल वर्स्ड है यानी कि इंग्लिश का अच्छा जानकार है। To feel safe, to feel intimacy और टू हैव अ फाइव टाइम। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू बी वेल वर्स्ड, तो ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए to cast an eye upon, to cast an eye upon का मतलब होता है नजर डालना, बोलते हैं ना एक झलक डालना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, reproach, to look down upon, to eliminate और टू ग्लेंस एट। तो क्या होगा, टू ग्लेंस एट इसका राइट आंसर होगा, एक झलक डालना या एक नजर डालना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए to show the white feather, very very important है, एग्जाम में पूछा भी जाता है। टू शो व्हाइट फेदर का मतलब होता है किसी को डर दिखाना, किसी को डर दिखाना। तो यहाँ पर लिख लीजिए आप ये भी, किसी को डर दिखाना, ठीक है। तो to show sign of fear, to be in ignited का मतलब क्या होता है, जलाना होता है, ठीक है। To fall under one's notice, किसी के नोटिस में आना, टू एक्नॉलेज डिफीट। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, to show sign of fear, यानी कि उसको डराने के लिए, जैसे भूत वूत बन जाते हो ना कभी मास्क लगा करके तो डर जाता है, तो to show the white feather, ठीक है। नेक्स्ट देखिए to be lost in the clouds, to be lost in the clouds का मतलब होता है उलझन में, उलझन में होना। तो राइट आंसर देखिए टू बी मिसगाइड, मिसगाइड होना बिल्कुल नहीं आएगा। To suffer from lunacy, lunacy में होना, ल्यूनेसी से सफर करना, ठीक है। To be in confusion, confusion उलझन में होना। टू डिसअपियर टेम्परली, थोड़ी देर के लिए अप्रकट हो जाना। तो राइट आंसर क्या होगा, टू बी इन कंफ्यूजन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए to set one's face again, to set one's face against, इसका मतलब होता है।
डट कर विरोध करना, विरोध करना। तो क्या हो जाएगा? To oppose with determination, to जज बाय अपीयरेंस, ये तो आएगा नहीं भाई, अपीयरेंस किसी को देख करके आपने उसको जज कर लिया कैसा आदमी होगा, बिल्कुल नहीं होगा। To get out of difficulty, difficulty से बाहर आना। To look at one steadily, किसी को देखते रहना। अब देखो राइट आंसर यहाँ पर आपका क्या होगा? To oppose with determination. Right answer क्या होगा? डिटर्मिनेशन होता है ना, दृढ़ निश्चय के साथ में आप किसी का विरोध कर रहे हो, और यही बता रहा है to set one's face against, means डट करके आप क्या कर रहे हो, उसका सामने वाले का विरोध कर रहे हो, तो ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ट्वेल्व में to put one's hand to the plough, तो देखो यहाँ पे आपका to put one's hand to the plough, तो to take up agriculture farming, to take a difficult task, to get entangled into unnecessary things और to take interest in technical work. तो देखिए to put one's hand to plough का मतलब होता है मुश्किल कार्य ले लेना। तो मुश्किल काम था, आपने अपने सिर ले लिया, तो उसका मतलब क्या हुआ? तो to take a difficult task, तो क्या आंसर हो जाएगा? बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अब जो भी इंग्लिश का डर को ख़त्म करना चाहते हैं वो ये बैच ज्वाइन करना ना भूले। चाहे आप कहीं पे भी कोई से भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, जहाँ पे इंग्लिश नाम के व्यक्ति का नाम है ना, वहाँ के लिए ये जो कोर्स है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें मैं आपकी ग्रामर के साथ में वोकेबलरी भी कराने वाली हूँ और बहुत अच्छे से। यूट्यूब पे तो ट्रेलर है ये मान लो, जब ये कोर्स आपका लॉन्च होगा तब आपको पूरी पिक्चर पता चलेगी कि किस तरह से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। तो सभी लोग जुड़े रहिए तब तक के लिए UMMEED CLASSES में। अब देखिए to do by fits and starts. Fits and starts का मतलब होता है अनियमित रूप से, अनियमित रूप से होता है। तो देखिए क्या होगा, to do impulsively, to do at once, तुरंत, एट वंस का मतलब होता है तुरंत होता है। टू बेनिफिट वन, किसी को बेनिफिट देना, और टू बी वेल ऑफ। तो देखिए राइट आंसर क्या होगा, टू डू इम्पल्सिवली, अनियमित रूप से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए to do off hand. Off hand का मतलब क्या होता है, बिना तैयारी के, यानी कि बिना तैयारी के कोई आप काम करते हो तो बिना तैयारी।
किए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका मारना नहीं होगा, टू डील विथ भी नहीं होगा, टू विजिट भी नहीं होगा, क्या होगा? टू डू विदाउट प्रिपरेशन, बिना तैयारी के कोई भी कार्य आपने किया है तो उसको हम क्या बोलेंगे? टू डू ऑफ हैंड, ठीक है। ऑफ हैंड मतलब बिना तैयारी के, विदाउट प्रिपरेशन। नेक्स्ट देखिए, टू फॉल इनटू अबियंस। अबियंस का मतलब होता है प्रास्थगित कर देना, स्थगित पहले से ही कर देना। तो देखो फॉल इनटू, तो यहाँ पर देखिए क्वेरल झगड़ा करना, रन अगेंस्ट विरुद्ध भागना, बिगिन टू वर्क ये भी नहीं आएगा, क्या आएगा? टू सीज। सीज का मतलब क्या होता है? रोकना या प्रतिरुद्ध कर देना। टू बी यूज्ड, ठीक है। तो यूज करने से आपका यानी कि उपयोग करने से रोकना, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा आपका इसमें राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, to go to the wall का मतलब क्या होता है? To go to the wall का मतलब होता है खराब होना। तो राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? To fare ill, to deviate, to become deprave और टू गेट द वर्स्ट, यानी कि कोई भी चीज़ बद से बदतर हो जाती है तो उसका मतलब क्या होता है? To go to the wall, to get the worst. Right answer D होगा इसका। अब देखिए to be at loggerheads, very very important है, पूछा जाता है एग्जाम में बहुत बार कि टू बी एट लॉगर हेड्स का मतलब क्या होता है। तो टू बी एट एनिमिटी और स्ट्राइफ, एनिमिटी और स्ट्राइफ, अब क्या होगा यहाँ पे? इसका मतलब होता है अनबन होना। To tax one's mind and body, to have tough encounter, to face stiff opposition. तो क्या होगा आपका? लॉगर हेड्स का मतलब होता है शत्रुतापूर्ण होना या अनबन होना। क्या हो जाएगा? टू बी एट लॉगर हेड्स, अनबन, ठीक है, या शत्रुतापूर्ण। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? टू बी एट एनिमिटी और स्ट्राइफ, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, to have a bone to pick with, to have a bone to pick with का मतलब क्या होता है? मन मुटाव होना, मन मुटाव होना।
तो यहाँ पर देखिए आप, टू हैव डिफरेंसेस, डिफरेंसेस होना, मनमुटाव होना, टू फैमिलियर जान पहचान होना, टू बी विलिंग चाहना, टू बी रेडी तैयार रहना। तो राइट आंसर सिंपल सा है, ए आ जाएगा, टू हैव डिफरेंसेस। तो right answer is A. Next देखिए, to have too many irons in the fire. तो too many irons in the fire का मतलब क्या होता है कि आपके पास में बहुत सारा कार्य होना, बहुत सारे कार्यों का भार होना, भाई पूरा बर्डन जो वर्क का है उसी पर होना, that is called too many irons in the fire. तो to have an encounter, encounter होना, to have too much work तो आपका, और टू हैव सपोर्ट ये भी नहीं होगा, टू हैव अ चांस ये भी नहीं होगा, क्या होगा आपका, बी होगा, to have too much work. ये टू का मतलब है भी, ये कई बच्चे गलती करते हैं, टू और टू में डिफरेंस होता है, ठीक है। तो टू का मतलब होता है भी, तो राइट आंसर है बी। नेक्स्ट देखिए, टू होल्ड वंस टंग, बोलते हैं ना जबान को लगाम दो भाई, जबान को लगाम देना या चुप रहना। तो देखिए क्या होगा, जबान को लगाम दो मतलब चुप हो जाओ भाई। तो देखिए क्या होगा, to bear proudly, to be ready, ready रहना, टू बी साइलेंट या टू कर्ब। तो राइट आंसर क्या होगा, सी आ जाएगा, टू बी साइलेंट, चुप रहना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, to feather one's own nest, सुना होगा हिंदी में अपना उल्लू सीधा करना, अपना उल्लू सीधा करना मतलब अपना जो स्वार्थ है वो निकाल लेना। इसका मतलब यही हुआ भाई आप किसी का काम कर रहे हो तो बस अपना उल्लू कैसे सीधा हो, अपना काम कैसे सीधा हो, उसके बारे में आप बात करते हो। तो क्या होगा, to decorate one's house only, किसी का हाउस डेकोरेट करना बिल्कुल नहीं। To care for one's children only, केवल एक ही बच्चे की क्या करना, एक ही, आ, एक के ही बच्चों की क्या करना, केयर करना। To abstain from interfering in the affair of others, यानी कि दूसरों के जो भी मुद्दे होते हैं उनसे दूर रहना। टू वर्क सेल्फिशली, स्वार्थी होकर के काम करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, टू वर्क सेल्फिशली। नेक्स्ट देखिए, to see eye to eye, to see eye to eye का मतलब होता है किसी एक सब्जेक्ट के दोनों की ही सेम राय होना। तो देखिए क्या होगा यहाँ पर, किसी विषय पर एक जैसी राय होना। तो राइट आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा? टू बी हैप्पी नहीं आएगा, इंपॉर्टेंस रिड्यूस होना ये भी सेंस नहीं आ रहा, to do back seat driving पीछे बैठ के नहीं होगा, to have same opinion on any subject, किसी भी विषय पर सेम राय होना, ठीक है, तो उसको क्या कहेंगे? सी आ जाएगा आपका, to see eye to eye. तो right answer is C. Next है टू बी अबव अब्रॉड, यानी ईमानदार होना, सबसे ईमानदार व्यक्ति, ईमानदार होना। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? To have a good height, बिल्कुल नहीं, अच्छी हाइट होना। To be honest in any business deal, कोई भी बिजनेस डील कर रहे हो उसमें ऑनेस्ट रहना। टू हैव नो डाउट्स, कोई भी संशय ना रहना। To try to be beautiful, beautiful बनने की कोशिश करना। तो क्या होगा राइट आंसर? सीधा सीधा दिख ही रहा है, to be honest in any business deal, ईमानदार होना। तो right answer is B. Next देखिए, टू कैच अ टार्टर। तो टू कैच अ टार्टर का मतलब क्या होता है? सवा शेर मिल गया भाई, अब आपको सवा शेर मिलना, बोलता है ना शेर को सवा शेर मिल गया। तो देखिए यानी कि आपको भी आपसे भी बड़ा धुरंधर मिल गया। तो यहाँ पर आपका क्या होगा? To trap a wanted criminal with great difficulty, to catch a dangerous person, बिल्कुल नहीं आएगा। टू मीट विद डिजास्टर, ये भी नहीं आएगा। क्या होगा? To deal with a person who is more than one's match, उसके बराबरी का ना होके उससे थोड़ा ऊपर होना। तो शेर को सवा शेर मिल गया, तो डी आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा, to catch a tartar. Next देखिए, to play a second fiddle. तो सेकेंड फिडल का मतलब होता है कि आप किसी का सेकंड रोल प्ले कर रहे हो। सेकंड फिडल मतलब सेकंड रोल। तो इसका हो जाएगा आश्रित भूमिका निभाना। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? To disregard promise, to disregard promise, to act honestly या to act unfair, to take subordinate part. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि आप किसी की आश्रित भूमिका निभा रहे हो, सबॉर्डिनेट पार्ट आप निभा रहे हो, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा आपको ये ये 25 आपकी जो सीरीज चल रही है, इनको ज्वाइन करना, इनको अटेंड करना, इनके जवाब देना आपको नहीं भूलना है, क्योंकि अभी यहाँ तो ये तैयार हो जाएंगे, बाद में एग्ज़ाम में आपको आएगी दिक्कत, ठीक है। तो उन दिक्कतों से अगर आपको छुटकारा पाना है तो ये सीरीज़ आप लोग ज्वाइन कर लीजिए और साथ में इनके आंसर्स भी देते रहिए। कोई डाउट है आपको तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ ये नंबर आप सेव करना नहीं भूलें और जो टेलीग्राम चैनल है उसे भी आप ज्वाइन करना ना भूलें UMMEED CLASSES के। और UMMEED CLASSES के यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है आप लोगों ने तो सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर आप क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें और आप क्लासेस को लाइव ज्वाइन कर सके। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में idioms और phrases के साथ में। Thank you so much.